दोस्तो आपके मन में भी एक फ्याल सोगासा, अगर घ। जमा कराते हैं। तो हम ैंकम टेक्स दे ने क्याध जोरते है। या अगर मैं या प्कम टेक्स्ट दे लिए तो हम गया दौन सब्क्राइब इनक्स्टा है। दोस्तों जनरली मुझसे इतना कोश्चन पूछा जाता है सब्सक्राइब हम इंकम टेक्स दे रहे हैं तो हम इंकम टेक्स क्यों दें तो दोस्तों मैं आपको यहां पर कोशिश कर रहा हूं दोनों को जो कि हमारा जोस्तों कोश्तों एक्ट 2017 कहता है जुलाई 2017 में दोस्तों यह इंडिडिवीज वा था जिसमें गॉर्मेंट ने बोला था वन नेशन वन टेक्स की बात की दी इसका मतलब कि जितने भी हमारे पुराने टेक्सिस थे उन सब को हटा के जैसे कि मैं बात करूं सेंट आपको कहा देना है घू जैसे देना है अब मैं बात करते हैं मेरा वह हुआ पहलर शर्य वहाcą का Tôi चोथा बिजनस से इंकम है फिर पांच वाप का अगर आप इन सब सोर्चिस से इंकम कमाते हो और आपकी जो टेक्सेवल इंकम है वह आपकी बेसिक लिमिट से ज़्यादा होती है तो दोनों में दोस्तों यह डिफरेंस है कि जो जीएस्टी की बात करता है वो तो आपको किसके उपर देना है supply of goods and services की बात आती है जहां पर यानि कि जहां पर आप goods में deal कर रहे हो services में deal कर रहे हो बिजनस कर रहे हो लेकिन जब मैं income tax की बात करता हूं तो income आपको किसके ओपर देना income tax जो आपकी net income है उसके उपर यानिकि जो आपको खर्चा काटने के बाद जो net income बची जो आपकी net आए अगर तो समय बीस हजार का बेच के मुझे net income कितनी मुझे मुनाफ़ा कितना हुआ मुझे profit कितना हुआ तो उस profit के ऊपर आपको जो net profit आपका निकलेगा उसके ऊपर आपको कहा देना होता है अगर मैं यहीं पर बात करता हूँ दूसरी तरफ income tax की अगर आप कोई भी income कमाते हो इन सब sources से तो आप income tax के दाएरे में आते हो और अगर आपकी basic exemption limit से जाधा है आपकी income तो आपको income tax लगेगा और दोस्तों इसके लिए मैंने लेक्से एक वीडियो बनाई हुई है आप इ वीडियो को like करें शेयर करें और दोस्तों नीचे लाल बटन है चैनल को subscribe जरूर करना है ताकि ऐसे informative वीडियो आपको time time पे मिलते रहे थैंक यू